हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका study smart studio में। आज हम modern history में बंगाल के गर्वनर के बारे में पढ़ेंगे। बंगाल का प्रथम गर्वनर रॉबर्ट क्लाइव को बनाया जाता है। इसके बाद हॉलवेल और वेंसेस्टार्ट बंगाल के गर्वनर बनते हैं। फिर पुनः दो वर्ष के लिए रॉबर्ट क्लाइव को बंगाल का गर्वनर बनाया जाता है। इसके बाद बेरिलस्ट और कार्टियर बंगाल के गर्वनर बनते हैं और बंगाल का अंतिम गर्वनर वॉरेन हेस्टिंग को बनाया जाता है। अगली स्लाइड में हम इन सभी के बारे में एक एक करके देखेंगे। तो बंगाल का प्रथम गर्वनर रॉबर्ट क्लाइव थे। इनका कार्यकाल सत्रह से 1760 ईस्वी तक था। सत्रह में प्लासी का युद्ध हुआ। प्लासी का युद्ध रॉबर्ट क्लाइव और सिराजुद्दौला के बीच हुआ था, जिसमें रॉबर्ट क्लाइव विजय हुए थे। इस कारण ईस्ट इंडिया कंपनी ने सत्रह में बंगाल का प्रथम गर्वनर रॉबर्ट क्लाइव को नियुक्त किया था। रॉबर्ट क्लाइव ने इस क्षेत्र में दो दीवान नियुक्त किए थे। रॉबर्ट क्लाइव ने प्लासी का युद्ध जीतने के बाद दो दीवान नियुक्त किए थे, बंगाल के लिए मोहम्मद रजा खां और बिहार के लिए सिताब राजा। रॉबर्ट क्लाइव को भारत में अंग्रेजी शासन का संस्थापक माना जाता है। भारत में अंग्रेजी शासक का संस्थापक किसे माना जाता है? रॉबर्ट क्लाइव को। एडमंड बर्फ नामक इतिहासकार ने रॉबर्ट क्लाइव को बड़ी बड़ी नींवों रखने वाला कहा था, जबकि पर्सिवन स्पीकर नामक इतिहासकार ने रॉबर्ट क्लाइव को भविष्य का राजदूत कहा था। यह सभी पॉइंट आपको रॉबर्ट क्लाइव के बारे में याद रखने हैं। इसके बाद हॉलविल 1760 में गर्वनर बनता है। हॉलविल ब्लैक होल वाली घटनाओं में शामिल व्यक्ति था। ब्लैक होल घटना क्या है? ब्लैक होल घटना को कालकोठरी की त्रासदी भी कहते हैं। यह घटना 20 जून 1756 को घटित हुई थी। ब्लैक होल घटना कब घटित हुई थी? 1756 को। इसमें बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला ने 146 अंग्रेज व्यक्ति को एक छोटी सी कोठरी में बंद कर दिया था। अगली सुबह 146 में से केवल 23 व्यक्ति ही जिंदा बचे थे। इन 23 व्यक्ति में हॉलवेल भी शामिल था, इसलिए आपको यह घटना पढ़ना जरूरी हो जाती है। अब इसके बाद वेंसेस्टार्ट गर्वनर बनता है। वेंसेस्टार्ट का कार्यकाल 1707 से 1765 ईस्वी तक होता है।
सत्रह में इसके समय में बक्सर का युद्ध होता है। बक्सर का युद्ध अंग्रेज़ों और बंगाल के नवाब मीर कासिम, अवध के नवाब सिराजुद्दौला और मुगल सम्राट आलमगीर द्वितीय के बीच होता है। इस युद्ध में अंग्रेज़ विजय होते हैं और इस युद्ध में अंग्रेज़ों का सेनापति कौन होता है? Hector Munro. आपको वेंसिस्टार्ट के समय में यह याद रखना है कि इसके समय में सत्रह में बक्सर का युद्ध हुआ था। यह है बक्सर का युद्ध। इसके बाद पुनः दो वर्ष के लिए रॉबर्ट क्लाइव गवर्नर बनता है। रॉबर्ट क्लाइव जब दूसरी बार गवर्नर बनता है तो यह बंगाल में द्वैत शासन की व्यवस्था लागू कर देता है। बंगाल में द्वैत शासन सत्रह सौ पैंसठ से सत्रह सौ बहत्तर तक लागू होता है। द्वैत शासन क्या है? द्वैत शासन में दो लोगों का शासन होता है, एक तो बंगाल के नवाब और दूसरा अंग्रेज़ों का। बंगाल के नवाब मुख्यतः बंगाल की प्रशासन व्यवस्था देखते हैं, जबकि अंग्रेज़ बंगाल की सैनिक व्यवस्था और विदेशी मामले को देखते हैं। यही इस प्रकार की व्यवस्था को द्वैत व्यवस्था कहते हैं। आगे चलकर द्वैत व्यवस्था को वॉरेन हेस्टिंग्स समाप्त कर देता है। और यदि आपसे पूछा जाए कि द्वैत शासन का जनक किसे कहा जाता है तो यह है लियोनिस कार्टिस। लियोनिस कार्टिस को द्वैत शासन का जनक कहा जाता है। रॉबर्ट क्लाइव के काल में ही सत्रह सौ पैंसठ में इलाहाबाद की संधि होती है। इलाहाबाद की संधि रॉबर्ट क्लाइव और मुगल सम्राट आलमगीर आलम शाह आलम द्वितीय के बीच होती है। इस संधि के तहत बंगाल, बिहार व उड़ीसा की दीवानी अंग्रेज़ों को प्राप्त हो जाती है और इस संधि के तहत यह हस्ताक्षर भी हुए थे कि मुगल शासक अंग्रेज़ों के संरक्षण में रहेंगे। रॉबर्ट क्लाइव के बारे में क्या क्या याद रखना है कि इसके काल में बंगाल में द्वैत शासन लागू हुआ था और इसी ने सत्रह सौ पैंसठ में बंगाल इलाहाबाद की संधि की थी। रॉबर्ट क्लाइव के काल में ही सत्रह सौ छियासठ में श्वेत विद्रोह हुआ था। श्वेत विद्रोह क्या है? श्वेत विद्रोह अंग्रेज़ों को द्वारा हुआ एक विद्रोह है। इसका कारण क्या था? रॉबर्ट क्लाइव ने बंगाल व बिहार के बाहर भत्ता समाप्त कर दिया था, अतिरिक्त भत्ता समाप्त कर दिया था। इस कारण मुंगेर व अंग्रेज़ अधिकारी ने इसका विरोध किया। इसी विरोध को ही श्वेत विद्रोह कहा जाता है। आगे चलकर रॉबर्ट क्लाइव ब्रिटेन में जाकर आत्महत्या कर लेता है। इतना आपको रॉबर्ट क्लाइव के दूसरे कार्यकाल के बारे में याद रखना है। अब इसके बाद बेरिलस्ट सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर तक गवर्नर बनता है।
इसके काल में प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर के बीच होता है और यह अंग्रेजों और हैदर अली के बीच समाप्त के बीच हुआ था। इस युद्ध की समाप्ति मद्रास की संधि से होती है। आपको वेरिलस्ट के समय में क्या याद रखना है कि इसके समय में प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था। यह है आंग्ल मैसूर युद्ध। अब इसके बाद कार्टियर गवर्नर बनता है। इसका कार्यकाल सत्रह सौ उनहत्तर से सत्रह सौ बहत्तर तक था। इसके काल में आपको एक ही घटना याद रखनी है। इसके काल में आधुनिक भारत का पहला आकार पड़ा था। आधुनिक भारत का पहला आकार कार्टियर के काल में पड़ा था और कब पड़ा था? 1770 में। और बंगाल का अंतिम गवर्नर वॉरेन हेस्टिंग हुआ। वॉरेन हेस्टिंग सत्रह सौ बहत्तर से चौहत्तर तक बंगाल का गवर्नर बना रहता है। वॉरेन हेस्टिंग बंगाल का अंतिम गवर्नर था। इसने द्वैत शासन को समाप्त किया था। द्वैत शासन को लागू रॉबर्ट क्लाइव ने सत्रह सौ पैंसठ में किया था, लेकिन वॉरेन हेस्टिंग आते ही द्वैत शासन को समाप्त कर देता है। रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के अंतर्गत वॉरेन हेस्टिंग को बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल बनाया जाता है। अब यहाँ से बंगाल के गवर्नर जनरल का इतिहास प्रारंभ होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम बंगाल के गवर्नर जनरल के बारे में पढ़ेंगे। तब तक के लिए good bye. Thanks for watching.